हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है 70 BPSC PT current affairs set number five. चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इसका पीडीएफ अगर चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ पा सकते हैं। चलिए पहला सवाल है, 15 दिसंबर 2023 को भारत सरकार द्वारा एशियाई विकास बैंक के साथ कितने मिलियन डॉलर ऋण के लिए हस्ताक्षर किया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 250 मिलियन डॉलर, दूसरा 100 मिलियन डॉलर, तीसरा है 200 मिलियन डॉलर और चौथा है 225 मिलियन डॉलर। तो पहला का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर 250 मिलियन डॉलर। ये वाला जो सीरीज आप देख रहे हैं ये सोमवार से लेकर के शनिवार तक आएगा, संडे को सिर्फ ये वाला सीरीज नहीं आएगा, ठीक है। आइए मुख्य बिंदु पे चर्चा करते हैं। ऋण लेने का उद्देश्य क्या है? तो पहला हो गया विनिर्माण को और अधिक प्रतिस्पर्धा बनाना, विनिर्माण मतलब डेवलप करना। दूसरा है राष्ट्र आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करना। तीसरा है वैश्विक मूल्य श्रृंखला के साथ मजबूत करना, मतलब ओवरऑल समझ लीजिए डेवलपमेंट की बात होगी इस ऋण से। और एक महत्वपूर्ण काम होगा क्या, तो भारत सरकार के राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम और 11 औद्योगिक गलियारों को विकसित करने में मदद मिलेगी। अब ये राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम एक्चुअल में है क्या, एन आई सी डी पी। इसका लक्ष्य नए औद्योगिक शहरों को स्मार्ट सिटी के रूप में बदलना। जैसे बिहार में भी बहुत सारे स्मार्ट सिटी हैं, टोटल 4, पटना है, भागलपुर है, मुजफ्फरपुर है और एक है दरभंगा या I think ये वाला सही कर लीजिएगा, पर ये तीन तो कंफर्म है। तो ये जो आप देख रहे हैं राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम, इसका उद्देश्य ही है क्या, तो औद्योगिक शहरों को स्मार्ट सिटी के रूप में परिवर्तित करना। दूसरा नंबर, यह वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत क्रियान्वयन एजेंसी है। इसमें एक शब्द आया जिससे हम सब लोन लिए, उसका नाम है एशियन डेवलपमेंट बैंक। 250 मिलियन डॉलर का ऋण लिए हम सब। इसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी ले लेते हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना 19 दिसंबर 1966 को हुई है। इसका मुख्यालय माउंट लियुआंग मनीला फिलीपींस में है। यह गंभीर गरीबी उन्मूलन के लिए ऋण, तकनीक सहायता, अनुदान और इक्विटी निवेश करता है। इस प्रकार पहला का आंसर हो गया पहला। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम सब। 14 दिसंबर 2023 को कहा केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण तथा जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने आसियान भारत बाजरा महोत्सव का उद्घाटन किया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर रांची झारखंड, दूसरा है शिमला हिमाचल प्रदेश, तीसरा है नई दिल्ली, चौथा है बेंगलोर कर्नाटक। तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर नई दिल्ली। पहला नंबर, यह महोत्सव आसियान और भारत के बीच व्यापारिक रणनीतिक साझेदारी के तहत सहयोग करता है। दूसरा, भारत कुल वैश्विक उत्पादन में 37.5% के साथ बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक है। इसके बाद सूडान और नाइजीरिया का आता है नंबर। अब ये बाजरा जो है कहाँ पे उगाई जाती है, तो यह समशीतोष्ण, उपोष्ण कटिबंधीय और उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के शुष्क क्षेत्रों में उगाई जाती है। बाजरा में प्रोटीन, फाइबर और आवश्यक विटामिन के साथ अनेक खनिजों को बेहतर स्रोत माना जाता है। बाजरा की कुछ किस्में जैसे ज्वार, मोती ज्वार, फिंगर बाजरा जिसको रागी बोलते हैं, बर्नयार्ड, फॉक्सटेल, ब्राउन टॉप और अन्य किस्में भी शामिल है। तो सोच सकते हैं कि भारत जो है टोटल सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत बाजरा अकेले उत्पादित करता है। इसके बाद सूडान और नाइजीरिया का नंबर आता है। तो बाजरा और 2023 में यूनाइटेड नेशन ने बाजरा साल बनाया था, यानी मोटे अनाज का साल बनाया था। तो इस कारण से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर तीसरा, भारत सरकार द्वारा किसके तहत सभी गांव की मैपिंग और दस्तावेजीकरण तैयार करने का निर्णय लिया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मेरी धरोहर, दूसरा है मेरा गांव मेरा देश, तीसरा है मेरा देश मेरा प्रकृति, चौथा है मेरा गांव मेरी धरोहर। तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा चौथा नंबर मेरा गांव मेरी धरोहर। चलिए इस क्वेश्चन के बारे में जान लेते हैं। यह सांस्कृतिक मंत्रालय के अंतर्गत इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के समन्वय से संस्कृत मैपिंग पर राष्ट्रीय मिशन चलाया गया है। इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? भारतीय गांवों के जीवन, इतिहास और लोकाचार का विवरण देने की जानकारी संकलित करना है। इस प्रकार तीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। मेनली जो गांव की संस्कृति होती है उसी का दस्तावेजीकरण किया जा रहा है, उसकी, उसी का मैपिंग किया जा रहा है इस परियोजना के तहत। तो ये गांव पे से रिलेटेड है, ठीक है, गांव से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में के के बिरला फाउंडेशन द्वारा तैंतीसवां व्यास सम्मान किन्हें प्रदान किया गया? उनके संस्करण यादें यादें और यादें के लिए दिया गया है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पुष्पा भारती, दूसरा है माखनलाल चतुर्वेदी, तीसरा है ज्ञान चतुर्वेदी, चौथा है अभिनव सान्याल। तो चौथा का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर पुष्पा भारती। इस सम्मान में चार लाख पुरस्कार राशि के साथ प्रशस्ति पत्र और स्मृति चिन्ह भेंट किया गया। इस प्रकार चार का सही आंसर हो जाता है पहला number Pushpa Bharti. Question number five, हाल ही में डेनियल बारेनबोइम तथा अली अबू अव्वाद को शांति निशस्त्रीकरण और विकास के लिए 2023 का इंदिरा गांधी पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की घोषणा की। किस वर्ष से प्रत्येक वर्ष शांति निशस्त्रीकरण और विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार दिया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 1980, दूसरा है 1986, तीसरा है 1990 और चौथा है उन्नीस सौ सतासी। तो पांच का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर उन्नीस सौ छियासी। तो ये 1986 में इसकी शुरुआत की गई थी और ये 2023 का पुरस्कार है। डेनियल बारेनबोइम अर्जेंटीना में जन्म प्रतिष्ठित शास्त्रीय पियानो वादक है। वहीं अपवाद एक प्रतिष्ठित फिलिस्तीन शांति कार्यकर्ता है। तो पांच का सही आंसर हो जाता है दूसरा नंबर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ग्यारह से चौदह दिसंबर 2023 तक नई दिल्ली में World Association of Investment Promotion Agencies के सत्ताईसवें विश्व निवेश सम्मेलन का आयोजन किया गया। भारत ने इसकी मेजबानी कितनी बार की है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तीसरी बार, दूसरा है दूसरी बार, तीसरा है पांचवी बार और चौथा है पहली बार। तो सिक्स का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर पहली बार।
फर्स्ट नंबर, विश्व निवेश सम्मेलन का आयोजन India International Convention and Expo Centre Yashobhoomi New Delhi में पहली बार हुई। इसकी मेजबानी भारत सरकार की राष्ट्रीय निवेश संवर्धन एवं सुविधा एजेंसी इन्वेस्टमेंट इंडिया तथा उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा की गई। थीम था निवेशकों को सशक्त बनाना, आईपीए भविष्य के विकास में अग्रणीय थी। विश्व निवेश सम्मेलन ये क्या होता है? तो ये वर्ल्ड एसोसिएशन का इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी का एक वार्षिक कार्यक्रम है। वैश्विक निवेश को प्रोत्साहन और नवाचार का एक मंच है। मतलब इसमें मुख्य रूप से इन्वेस्टमेंट के ऊपर बात की जाती है, इनोवेशन के ऊपर बात की जाती है। आ, ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे इस बात पे चर्चा होगा कि पूरे विश्व में कहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जाए और कहाँ पे इनोवेशन लाया जाए, ठीक है। एक संस्था इसमें आया World Association of Investment Promotion Agency W A I P A. इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई। मुख्यालय 2015 से इस्तांबुल टर्की में है। इसका उद्देश्य निवेश निवेश प्रोत्साहन एजेंसियों के माध्यम से अर्थव्यवस्था को विकसित करना। तो ये इन्वेस्टमेंट को प्रोत्साहित करता है, इनोवेशन को लाता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर सातवां। फिनलैंड ने 11 दिसंबर 2023 को किस देश में एक गैर सरकारी संगठन अफगान महिला कौशल विकास केंद्र संगठन को 2023 के लिए अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार से सम्मानित किया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर ईरान, दूसरा है वियतनाम, तीसरा है अफगानिस्तान और चौथा है पाकिस्तान। तो सेवन का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर अफगानिस्तान। सेशन अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब। अफगान महिला कौशल विकास केंद्र संगठन अफगानिस्तान में महिलाओं के अधिकार को बढ़ावा देने एवं उनकी रक्षा के लिए काम करता है। यह संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी के साथ सहयोग करता है। इस सहयोग का उद्देश्य खतरे में ग्रस्त महिलाओं और परिवारों को सुरक्षा प्रदान करना है, ठीक है। तो अफगानिस्तान में आपको पता है तालिबान रूल है, तो वहाँ पे महिलाओं की शिक्षा के ऊपर कोई भी बात नहीं हो रही है, महिलाओं के डेवलपमेंट के ऊपर कोई बात नहीं होती है। तो इसी के लिए अफगान महिला कौशल विकास केंद्र संगठन क्या कर रहा है, महिलाओं के अधिकार को बढ़ाता है और उसके लिए काम करता है, उसकी रक्षा करता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर आठवां। हाल ही में किसे आइसलैंड की हुसाविक संग्रहालय द्वारा प्रतिष्ठित लीव एरिक्सन लूनर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर नासा, दूसरा है जाक्सा, तीसरा है रॉसकॉस्मोस, चौथा है इसरो। तो एट का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर इसरो। अब ये अवार्ड इसरो को क्यों मिला? यह पुरस्कार सफल चंद्रयान तीन मिशन के माध्यम से खगोलीय राशियों को उजागर करने और लूनर एक्सप्लोरेशन में महत्वपूर्ण योगदान के लिए दिया गया था। आप सबको पता है चंद्रयान तीन चौदह जुलाई को प्रक्षेपित किया गया था पिछले साल, और तेईस अगस्त को हम सब चंद्रमा के धरती पर सॉफ्ट लैंडिंग किए थे, वो भी दक्षिणी साइड में, और भारत पहला देश बना था जो कि दक्षिणी क्षेत्र में पहुंचा था। तो तेईस अगस्त 2023 को चंद्रयान तीन का विक्रम लैंडर दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरा। इस स्तर पर लैंड करने वाला भारत पहला देश है। तो एट का सही आंसर हो जाएगा फोर इसरो। और तेईस अगस्त को चूंकि चंद्रयान थ्री पे उतरा है तो तेईस अगस्त को हम सब अपने देश में मनाते हैं राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, तो ये भी आप याद रखेंगे।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय ने 20 दिसंबर 2023 को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा की है। यह पुरस्कार 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा दिया जाएगा। इसके तहत मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? आपके ऑप्शन है first number Chirag Chandrashekhar Shetty badminton, दूसरा है रंकी रेड्डी सात्विक साईराज बैडमिंटन, तीसरा है पीवी सिंधु और चौथा है एक और दो दोनों। तो नाइन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, एक और दो दोनों, यानी चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रंकी रेड्डी। ठीक है, इन दोनों को मिला है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023। चलिए इस अवार्ड के कुछ और भी फैक्ट्स देख लेते हैं हम सब। 2023 में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए 26 खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वर्ष 2023 में एकमात्र क्रिकेटर मोहम्मद शमी को अर्जुन पुरस्कार दिया गया। मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार पिछले चार वर्षों में उत्कृष्ट खेल खिलाने वाले को दिया जाता है या खेलने वाले को दिया जाता है मतलब, ठीक है। तो ये तीन फैक्ट्स याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर दस। हाल ही में विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली भारतीय महिला मेडिकल ऑफिसर कौन बन गई हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कंचन देवी, दूसरा है मनीषा पहाड़ी, तीसरा है अवनी चतुर्वेदी और चौथा है कैप्टन गीतिका कौल। तो दस का सही आंसर हो जाएगा option number four captain Geetika Kaul. आइए मुख्य बिंदु देखते हैं हम सब। कैप्टन गीतिका महिला सेना चिकित्सक हैं। उनकी तैनाती भारत के सशस्त्र बलों में लैंगिक समावेशित की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रगति मानी जा रही है। तो दस का सही आंसर हो जाएगा option number four. Question number ग्यारहवा, नरेंद्र मोदी एक राजनीतिक जीवनी पुस्तक के लेखक कौन है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर रघुराम राजन, दूसरा है रोहित लांबा, तीसरा है हुमा कुरैशी और चौथा है एंडी मेरिनो। तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा option number four Andy Marino. और ये वाला जो अभी आप देख रहे हैं सीरीज, ये डेली आपको सुबह आठ बजे मिल जाएगा वीडियो, तो आप सब डेली आठ बजे देखेंगे इस वाले वीडियो को, ठीक है। चलिए आखिरी प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारहवां, छब्बीस दिसंबर 2023 को किस देश की प्रतिष्ठित कोयासन विश्वविद्यालय ने औपचारिक रूप से महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस को मानद डायरेक्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अमेरिका, दूसरा है दक्षिण अफ्रीका, तीसरा है जापान और चौथा है स्पेन। तो बारह का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर जापान। चलिए इसके डिटेल पॉइंट देखते हैं। यह उपाधि पाने वाले ये पहले भारतीय बन गए हैं। फडणवीस ने बुनियादी ढांचा, औद्योगिक विकास, महाराष्ट्र में सामाजिक समानता और जल संरक्षण जैसे क्षेत्र में काफी काम किया है, इसके लिए उन्हें ये वाला पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो ट्वेल्व का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर। तो ये था seventy BPSC current affair set number five. प्रत्येक दिन हम सब बारह प्रश्न देखते हैं। मंडे से सैटरडे के बीच ये वीडियो आएगा। वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। पीडीएफ पाने के लिए TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ पा सकते हैं। चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। कल मिलेंगे मॉर्निंग में आठ बजे। तब तक के लिए thank you so much, bye and take care.